जमीन के बदले नौकरी देने के मामले में CBI ने राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव, उनकी पत्नी rabri devi समेत 16 लोगों के खिलाफ जो है आरोप पत्र दाखिल किया है। नई दिल्ली स्थित CBI की स्पेशल कोर्ट में दाखिल इस आरोप पत्र में लालू परिवार के अलावा सेंट्रल रेलवे के तत्कालीन जीएम व सीपीओ और जमीन देकर नौकरी लेने वाले लाभान्वित के नाम है। CBI की ओर से ये जानकारी साझा की गई है। CBI ने कहा कि जांच के दौरान ये सही पाया गया कि सेंट्रल रेलवे के जीएम और सीपीओ द्वारा जिन लोगों को रेलवे में नौकरी दी गई उनके नाम या उनके रिश्तेदारों के नाम जमीन दूसरे आरोपितों के नाम रजिस्ट्री कराई गई। जमीन की कीमत में भी हेराफेरी की गई है और साथ ही साथ नौकरी के बदले आवेदकों द्वारा जमा कागजात में भी गड़बड़ी के सबूत सही पाए गए हैं। CBI ने कहा कि सभी अभियुक्तों के खिलाफ जांच अभी फिलहाल जारी है। वहीं आपको बता दें कि CBI ने जमीन लेकर रेलवे में नौकरी देने के आरोप में इसी साल 20 मई को लालू प्रसाद, rabri devi, बेटी मीसा, हेमा समेत अन्य के 16 ठिकानों पर छापेमारी की थी। प्राथमिकी में लालू प्रसाद यादव के अलावा पूर्व सीएम rabri devi, बेटी सांसद मीसा भारती और दूसरी बेटी हेमा यादव समेत 16 को नामजद अभियुक्त बनाया गया था। CBI के अनुसार रेलवे भर्ती घोटाला वर्ष 2004 से 2009 के बीच हुआ था। तब केंद्र में मनमोहन सिंह की सरकार में लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री थे और भोला यादव उनके ओएसडी थे। CBI के एफआईआर के अनुसार रेल मंत्री लालू प्रसाद के कार्यकाल में सैकड़ों लोगों को patna, मुंबई, जबलपुर, कोलकाता और दक्षिण के राज्यों में जमीन के एवज में रेलवे के ग्रुप डी में नौकरी दी गई थी और इसको लेकर अब CBI जो है वो शिकंजा कसने की तैयारी में है और लालू प्रसाद यादव समेत उनके परिवार और कई अधिक रेलवे के तत्कालीन अधिकारियों के खिलाफ जो है वो चार्जशीट दायर कर ली गई है और अब लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही है। आपको बता दें कि राजद सुप्रीमो सिंगापुर जाने वाले थे अपने इलाज के लिए, लेकिन उसके पहले CBI की ये चार्जशीट कहीं ना कहीं उनके रातों की नींद उड़ा देगी और कहीं उन्हें फिर से परेशानी में डाल सकती है। आपको बता दें कि अभी हाल के दिनों में लालू प्रसाद यादव बेल पर बाहर हैं और अब जो है कोर्ट ने उनके पासपोर्ट रिलीज किया था, सिंगापुर जाने की अनुमति मिली थी, लेकिन एक बार फिर CBI ने उनके ऊपर शिकंजा कसा है, जिसके बाद उनकी मुश्किलें बढ़ सकती है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें the HD news के साथ और देखते रहें the HD news.